ओम सिरी गणिशाय नमा अमारे सभी प्रेय द्रश्कों को वेत पंडिक का नमश्कार आप सभी द्रश्कों का हमारे चैनल चमक्ति किस्पत में स्वागत है दोस्तों हम आपको अपनी हर वीडियो में कुछ ऐसी ग्यानवर्दक जानकारियां और उबाय बताते हैं जिससे आप सभी द्रश्क लाप प्रात कर सकते हैं हमारा यही उद्रश्क है कि अमसे जुड़े प्रतेक द्रश्क अपने परिवार के साथ हमेशा खुश रहें हम मांगर्जया देवीजी से आप सभी के पुझवल भविश्य के लिए प्रातना करते हैं दोस्तों आज हम आपको बहुत दोस्तों जिस किसी के घर में वासु दोस्त होता है वहां पर रहने वाले व्यक्ति को कुछ ना कुछ प्रिशानी या कश्ट जरूर होता है ऐसे घरों में अधिकतर लोगों को कोई ना कोई विमारी लगी रहती है डाक्टर कभी भी पीछा नहीं छोड़ पाता है घर में कलेश रहता है और धन की कमी हमेशा बनी रहती है आप कितना ही अच्छा काम कर रहे हो या ज्यादा कमा रहे हो फिर भी अनौशक खर्चे लग सारे कश धीरे स्मात्र हो जाएंगे हम शुमात खर खर्ण के मुख दवार से करते हैं दोस्तों अगर आपके घर में भी वासूश्त है तो आप घर के मुख्धवार को हमेशा साथ सुत्रा रखें और अगर कच्ची मिट्टी है तो आप दर्वाजे के दोनों तरफ बाहर की ओर रामा तुल्सी लगाएं अगर कच्ची मिट्टी नहीं है तो गमल में इसी पकार तुल्सी के पौदे लगाएं हम अपने विशा को आगे बढाएं इससे पहले हमारा आप से निवीदन है कि आप हमारे चैनल को स्क्राइब करें और बैल आइकॉन का पटन अवशीर दबा दें वीडियो को शेयर करें जिससे अधिसाथी लोगों को इस उपाई से लाब मिज दखें और दोस्तों वीडियो क को पूरा वशी देखें जिससे पूर्ण जानकारी आपको प्राप्स होके हम अब अपने विशा पर पुना वापिस आते हैं दोस्तों घर के मंदिर में आप रोज सुबा और शाम जाय के सुब जाय के देशीगी का दीपक जलाएं और शाम के समय का पूर पर लॉंग रखक कर बोड़ा देशीगी डालकर प्रजूरत करें और पूरे घर में घुमाएं अपने बातरूम में आप खड़ा नमक शीशे के प्याली में रखें और जब नमक बिखल जाए तो उसे बदल दें अगर आप ये सब कारे करते हैं तो धीर धीरे वास्तों दोस्त आपके घर का स वक्ता मिलने लगेगी और आपके सारे कश्ट दूर होंगे इस पकार की और जानवन दक जानकार की होगे नहीं आप हमारा चैनल ते मक्ति किसमत देखते रहें धन्यवाद